namaste, आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं। आपके पार्टनर की करंट फीलिंग क्या है, वो अभी आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। जिनके बारे में आप सोच रहे हो वो आपके बारे में अभी क्या सोच रहे हैं। सबसे पहले तो मैं बता दूं कि ये इंसान जो कोई भी है जिसके बारे में आप सोच रहे हो, ये इंसान बहुत ज़्यादा माइंड गेम आपके साथ खेल रहा है, ठीक है। वो जो कुछ भी कर रहा है जानबूझकर कर रहा है, ऐसा कुछ फील हो रहा है मुझे। ऐसा नहीं कि वो इंसान आपसे प्यार नहीं करता, आपसे प्यार करता है, लेकिन वो माइंड गेम खेल रहा है आपके साथ। आप में बहुत डिस्टेंस आ चुका है, या तो आप ऑलरेडी लॉन्ग डिस्टेंस में हो, ठीक है, या इमोशनली डिस्टेंस आप दोनों के बीच में आया है। मुझे ऐसा लगता है कि आप दोनों कई दिनों से मिले नहीं हो, ठीक है, एक दूसरे के करीब नहीं आए हो, मिले नहीं हो। ये बात भी बहुत ज़्यादा मैटर कर रही है, क्योंकि ना आप सामने मिले हो और ना ही एक दूसरे को समझाने की आपने कभी कोशिश की, या ये इंसान समझना ही नहीं चाहता, ठीक है। कुछ लोगों तो ये इंसान समझना ही नहीं चाहता आपको, ये अपने ही रट लगाए रखा है, जो कुछ भी कहता है बस उसी के बारे में बार बार बोलता रहता है, आपकी कोई बात नहीं सुनता है। इस इंसान को ऐसा लगता है कि इंसान ने जो कहा है वो बस आपने सुनना चाहिए, आपने कोई दिमाग नहीं लगाना चाहिए, ठीक है। जो ये कहेगा बस आपको मानना है। अपने कंट्रोल में, अपने पावर में रखने की कोशिश बहुत की होगी इस इंसान ने आपको। और ये इंसान चाहता है कि आप इनकी हर बात सुनें, और जब आप इनकी बातें नहीं सुनते हो, अगर आपने कभी इस इंसान को उलट कर जवाब दिया, तो फिर ये इंसान बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेता है उस बात का। उस इंसान को परेशानी होती है कि आप उनकी बातें सुनते क्यों नहीं हो, आप इतने ज़िद्दी क्यों हो। ये बात इस इंसान को समझनी चाहिए कि हर किसी को फ्रीडम है, हर किसी का अपना एक विचार है, ठीक है। फ्रीडम नहीं मिल रहा था शायद आपको, जो इंसान बोलेगा वही आपको करना पड़ता था, और जब आपने नहीं किया तो इंसान बहुत गुस्सा हो गए, नाराज़ हो गए। बहुत ज़्यादा बर्डन है इस इंसान के ऊपर, बर्डन है। वो शायद इस इंसान के परिवार की जिम्मेदारी हो सकती है, ये जहाँ पर काम करता है वहाँ पर बहुत ज़्यादा काम की जिम्मेदारियाँ हो सकती हैं, या तो ये इंसान बहुत ज़्यादा अपने काम में बिजी है, या बेवजह की परेशानी, बहुत स्ट्रेस ले रहा है और अपने आप को ही जैसे कि बोझ तले। इस इंसान को ऐसा लगता है बहुत टेंशन है उसके लाइफ में। इसने आपको ब्लॉक करके रखा है, आपने कोई बात नहीं मानी और उसके बाद इसने आपको ब्लॉक कर दिया। आपने कोशिश भी की इस इंसान को समझाने की, लेकिन इंसान बिल्कुल नहीं समझा आपकी बात, और ऊपर से आपके साथ ही माइंड गेम खेलता रहा। यहाँ पर टीम वर्क करने की ज़रूरत है, साथ में बैठकर, साथ में बात करके एक दूसरे के साथ जो भी गलतफहमियाँ हैं, जो भी बातें बिगड़ी हैं, उनको सुधारने की ज़रूरत है, लेकिन ये नहीं हो रहा है क्योंकि इंसान फ़िलहाल तो बात करने के लिए तैयार नहीं, तो आप बात करोगे कैसे, आप इस इंसान को मनाओगे कैसे? ये इंसान मानना ही नहीं चाहता है फ़िलहाल। तो ऐसे सिचुएशन है कि आप कुछ भी बोले ये इंसान नहीं सुनने वाला।
आपसे प्यार करते हैं, आपका इंतज़ार भी है इस इंसान को, ऐसा नहीं कि वो कभी भी आपसे मिलना नहीं चाहता, ऐसा कुछ भी नहीं है। लगातार आपके ऊपर नज़र रखते हैं, लेकिन फ़िलहाल ये इंसान आपके लिए कोई एक्शन लेने के मूड में तो नहीं दिख रहा है मुझे। गोइंग विद द फ्लो जाने की कोशिश कर रहा है इंसान। आपको याद बहुत करते हैं, लगातार आपकी यादों में खोए रहते हैं वो। ऐसा नहीं कि आप याद नहीं आते हो, बहुत याद करते हैं आपको। कभी कभी इस इंसान को ऐसा लगता है कि इसके ज़िंदगी में जैसे कि अंधेरा सा हो गया है। इस इंसान को कभी कभी ऐसा भी फील होता है कि कुछ बचा नहीं है, कुछ ठीक नहीं होगा। ये निगेटिव थॉट्स की वजह से भी वो आपकी तरफ भी निगेटिविटी सेंड कर रहा है। मे बी आप एक दूसरे को मिरर कर रहे हो, आपको भी ऐसा लगता है कि कुछ ठीक नहीं होगा और ये इंसान भी ऐसा सोचते कि अब आगे कुछ ठीक नहीं होगा। इस इंसान के खुद के हाथ में है सब कुछ। ये इंसान चाहे तो सब कुछ ठीक कर सकता है, ठीक है। आपको डिसीजन भी दे सकता है, आपकी तरफ आ भी सकता है। इस इंसान के हाथ में ही है अब सब कुछ, लेकिन ये इंसान है कि आपके लिए कोई स्टैंड नहीं ले रहा है, आपके लिए आ, कोई एक्शन नहीं ले रहा है। आपके लिए एक्शन लेना चाहिए तो इस इंसान ने ऊपर से आपको ब्लॉक करके रखा है, आपसे बात करना बंद कर दिया है। कुछ ऐसी भी बातें हैं जो इंसान आपको फेस नहीं कर सकता, कुछ गलतियां हुई है इस इंसान से जो आपको फेस नहीं करना चाहता इंसान। फिजिकल अट्रैक्शन है, इमोशनली भी फील करते हैं, आपको खोना भी नहीं चाहते हैं। बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन आपके पार्टनर के दिमाग में चल रहा है, क्या करे क्या ना करे, ऐसी सिचुएशन भी इस इंसान की हो गई है। एक तरफ तो वो आपको खोना भी नहीं चाहते और दूसरी तरफ वो आपके लिए कोई एक्शन लेने के लिए भी फ़िलहाल तैयार नहीं है। और ऐसा भी नहीं वो आपको भूलना चाहते, बिल्कुल नहीं भूलना चाहते। इस इंसान में घमंड भी है, ईगोस्टिक बहुत ज़्यादा है, अपने घमंड में जीने वाला, अपने शान में रहने वाला ये इंसान है। इसने मे भी बहुत आ, ऐसा सोचा होगा कि आप सरेंडर करोगे तो अच्छा हो जाएगा, आपकी तरफ से कोई कॉल मैसेज आएगा तो अच्छा होगा, ऐसा कुछ ये इंसान सोचता है। पास्ट में कुछ झगड़े भी हुए हैं आप दोनों के बीच में, मनमुटाव है, कुछ गलतफहमी भी है। ये इंसान जल्दबाजी में गलत डिसीजन लेता है और फिर भुगतना आपको पड़ता है। इस इंसान ने पास्ट में भी यही किया, जल्दबाजी में आकर गलत डिसीजन लिए और फिर उसका जो भुगतान था वो आपको करना पड़ा, आपको दुख झेलना पड़ा उसकी वजह से। मे बी पास्ट में जो कुछ भी हुआ तो वो आपको ब्लेम करेंगे, अगर आएंगे भी तो फिर आपको ही ब्लेम करेंगे कि हाँ तुम्हारी वजह से तो ये सब कुछ हुआ है, तुमने तो ऐसी गलती कर दी, तुमने तो वैसा किया, वो आपको ही ब्लेम करेंगे। पहले तो इंसान बात करने के लिए तैयार नहीं है और अगर आएंगे भी तो वो आपको ब्लेम करेंगे, ये आपको याद रखना है। ये इंसान फ़िलहाल इस इंसान की ऐसी हालत हो गई है कि इंसान खुद को बहुत बड़ा ग्रेट इंसान समझ रहे हैं, ठीक है। इस इंसान को ये गलतफहमी भी है कि इस इंसान को बहुत मिल जाएंगे, अपने आप को, अपनी पर्सनैलिटी को या अपने पैसों पर जो कुछ भी इस इंसान के पास है उस चीज़ का इस इंसान को बहुत घमंड हो रहा है। वो कुछ भी बात हो सकती है, चाहे इनकी पर्सनैलिटी हो, चाहे पैसा हो, चाहे पोजीशन हो, जो कुछ भी है इनके पास उसकी वजह से इस इंसान को बहुत घमंड हो रहा है और इस इंसान को ऐसा फील हो रहा है कि ये नहीं तो कोई और आएगा मेरे लाइफ में, मेरे अंदर क्या कमी है, ऐसा कुछ आपके पार्टनर इस एटीट्यूड में है ये इंसान, और कॉन्फिडेंस में है आपका पार्टनर, ठीक है। कॉन्फिडेंस होना अच्छी बात है, लेकिन ये इंसान तो ओवर कॉन्फिडेंस में है और इसका पछतावा इस इंसान को ज़रूर होगा, आज नहीं तो कल इस इंसान की आंखें ज़रूर खुलने वाली हैं और फिर इस इंसान को पछतावा होगा कि उसने जो किया गलत किया। एक ऐसा इंसान जो उससे प्यार करता है और ये है कि उस इंसान को हमेशा एटीट्यूड दिखाता है, ईगो, अपना ईगो बीच में आता है इस इंसान का। आप करोगे भी तो क्या करोगे, ये इंसान कुछ सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। आप कितना पीछा कर सकते हो किसका, वो इंसान आगे भाग रहा है तो आप उसके पीछे कब तक भागोगे। ये जो कोई भी इंसान है फ़िलहाल तो आपके लिए कोई एक्शन लेने के लिए मुझे तैयार नहीं दिख रहा है। आपको याद बहुत करते हैं, लेकिन जब एक्शन लेने की बात आती है तो पीछे हट जाते हैं ये इंसान। फ़िलहाल ये इंसान किसी की कोई भी बात सुनने के मूड में नहीं है। ये इंसान अपनी चलाता है, ठीक है। इस इंसान को पसंद भी नहीं कि कोई इस इंसान को जाकर कुछ बातें बताए, कुछ सिखाने की कोशिश करे, इस इंसान को बिल्कुल पसंद नहीं है। आपने भी कभी अगर कुछ इंसान को गाइड करने की भी कोशिश की होगी तो इंसान ने बहुत कुछ उल्टा सीधा आपको बोला होगा, क्योंकि इंसान किसी की बात सुनने के लिए तैयार होता ही नहीं है। बहुत ज़्यादा इगोस्टिक इंसान है ये। अब टैरो से देख लेते हैं, आप दोनों की फीलिंग देख लेते हैं टैरो से। पहले आपके पार्टनर के लिए निकालते हैं तीन cards, फिर आपके लिए तीन cards निकालेंगे। सबसे पहले यहाँ पर फाइव ऑफ सोर्ड्स है। हो सकता है कि इस इंसान ने बहुत बार ऐसा भी किया होगा कि आपके ऊपर शक किया होगा कि तुम किसी और से बात तो नहीं कर रहे उनके पीठ पीछे, ऐसा वैसा कुछ गलत बोला भी होगा, आपके ऊपर शक किया होगा, ठीक है। ऊपर से इंसान चाहता है कि आप खुद सरेंडर करें। इस इंसान की खुद की गलतियाँ हो, लेकिन चाहता है कि आप उनको सरेंडर करें। मैंने बोला ना इगोस्टिक है, तो ये इंसान ऐसा है कि आपके ऊपर शक करता है, आपके ऊपर नज़र भी बहुत रखता है और चाहता है कि आप खुद होकर बात करें। राशि है लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई। यहाँ पर है एट ऑफ वॉन्ड्स। देखो जल्द से जल्द वो आपकी तरफ से कॉल मैसेज चाहता है, उसको लगता है कि उसने फ़ोन करना चाहिए, उसने मैसेज करना चाहिए। और ये इंसान ऐसा है कि समझ भी नहीं पा रहा है, ऊपर से आपको ब्लॉक करके रखा है तो आप कैसे कांटेक्ट करोगे। इस इंसान के मन में ख्याल भी आते होंगे कि उसको कॉल करना चाहिए, मैसेज करना चाहिए, मैनिफेस्ट कर रहे हैं वो आपको बहुत ज़्यादा, ठीक है, लेकिन वो अपने आप को रोकते हैं।
वो इंसान उसके मन में ख्याल भी आता होगा कि उसको कॉल करना चाहिए, जैसे कि एट ऑफ वॉन्ड्स यहाँ पर बता रहा है कि उसके मन में ख्याल आते हैं लेकिन वो करता नहीं है क्योंकि वो आपके कॉल मैसेज का इंतज़ार कर रहा है। राशि है एरीज, लियो, सैजिटेरियस। ये इंसान आपको मैनिफेस्ट करने की भी कोशिश कर रहा है क्योंकि वो आपको खोना नहीं चाहते हैं। देखो प्यार तो है, ऐसा नहीं कि प्यार नहीं है, प्यार बहुत है, लेकिन ईगो भी बहुत ज़्यादा है। ये ईगो इस इंसान का प्यार के ऊपर भारी हो रहा है। आपके पार्टनर आपसे प्यार करते हैं, इमोशंस गजब के हैं उस इंसान के दिल में आपके लिए। टू ऑफ कप्स की एनर्जी बता रही है कि वो इंसान आपसे बात करना चाहते हैं, कॉल करना चाहते हैं, मैसेज करना चाहते हैं, अपने दिल के सारे इमोशंस आपके सामने जाहिर करना चाहते हैं, लेकिन ये इंसान ईगोस्टिक होने की वजह से अपने आप को रोक रहे हैं। ये इनका ईगो ही बीच में आ रहा है प्यार के, ठीक है। एक तरफ प्यार है, एक तरफ बात करना चाहते हैं और साइड में है ईगो। समझ रहे हो आप? ये इंसान आपसे बात करना चाहता है, दिल की बातें जाहिर करना चाहता है, लेकिन ईगो बीच में आता है, इसकी वजह से इंसान अपने दिल की बात आपसे जाहिर नहीं कर सकता। ओके, अब देखते हैं मेरे जो व्यूवर्स हैं वो उनकी क्या हालत है, उनके दिल का क्या हाल है, क्या सोच रहे हो आप। दी वर्ल्ड, देखो आपकी तो दुनिया ही ये इंसान बन चुका है, इसके बिना आपका कहीं मन नहीं लगता है, आपको सब कुछ सूना सूना लगता है, आपको लगता है कि वो नहीं तो फिर कुछ भी नहीं है। तो ये हालत है आपकी कि आपको तो इस इंसान के बिना कुछ अच्छा ही नहीं लगता। विश फुलफिलमेंट चाहते हो आप, अपनी सारी इच्छाएं पूरी करना चाहते हो, आप इस इंसान की जो पर्सनैलिटी है बहुत अट्रैक्शन फील करते हो, आपको इस इंसान की पर्सनैलिटी बेहद पसंद है, इस इंसान का दिखना, इस इंसान का रहने का स्टाइल, बात करने का स्टाइल, बॉडी, हेयर, सब कुछ आपको बहुत पसंद है। और ये इंसान बहुत ज़िद्दी है ऐसा आपको लगता है, ठीक है। और आप अट्रैक्शन भी बहुत ज़्यादा फील कर रहे हो इस इंसान की तरफ। राशि है Aries, Leo, Sagittarius. Three of cups, आपको ऐसा तो नहीं लगता कि इंसान किसी और से बातें करता है? देखो ट्रस्ट इशू मुझे दोनों तरफ से लग रहा है, यहाँ पर भी फाइव ऑफ सोर्ड्स है, इस इंसान को भी कभी-कभी ऐसा लगता है कि आप किसी और से बात कर, तो नहीं करते हो, शक करते हो आपके ऊपर, और मे बी आप भी उस इंसान के ऊपर शक करते हो कि ये इंसान किसी और के साथ बातें कर रहा है, ये इंसान बहुत खुश है। अगर किसी थर्ड पर्सन भी नहीं है तो आपको ऐसा लगता है कि इंसान अपने दोस्तों के साथ बहुत खुश है, दोस्तों के साथ टाइम स्पेंड कर रहा है, ये तो अपने लाइफ में खुश है, इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। ऐसे भी कुछ आप सोच रहे हो, या तो आप इस इंसान के ऊपर शक कर रहे हो, या तो आपको ऐसा लगता है कि ये अपने लाइफ में बहुत खुश है, इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मैं इस इंसान के लाइफ में हूँ या नहीं हूँ।
ओके, राशि है Cancer, Scorpio, Pisces, Aries, Leo, Sagittarius. तो देखो यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि दोनों को भी ट्रस्ट इशू हो सकता है। ओके, दूसरी बात यह है कि आपने इस इंसान के साथ जो वक्त बिताया है पास्ट में, ठीक है, पास्ट में जो कुछ भी आप दोनों ने एक साथ वक्त गुजारा है, वो सारी यादें आपको बहुत याद आती है, एक एक पल, ठीक है, एक एक पल आपको याद आता है कि इस इंसान ने क्या कहा था, आप कहाँ गए थे, आपने क्या बोला था, सब कुछ एक एक पल आपको याद आता है जब आप दोनों साथ में वक्त बिता रहे थे। आप इस इंसान को बिल्कुल भूले नहीं हो। इस इंसान, ये इंसान आपकी दुनिया ही बन चुका है। दिस स्टार है यहाँ पर, आप खुद को हील करने की भी कोशिश कर रहे हो। ये जो कुछ भी पास्ट के एनर्जी है उसमें से आप बाहर निकलना चाहते हो, आप अपने आप को हील करना चाहते हो, पॉजिटिव सोच के साथ आप लाइफ में आगे भी बढ़ना चाहते हो, ठीक है। इट्स अप टू यू, आपके ऊपर है आप कितना पॉजिटिव सोचते हो, ठीक है। आपकी सोच है आपकी ज़िंदगी बनाती है। नो नीड टू वरी, चिंता नहीं करनी है, बस पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ते रहना है आपको। ट्रस्ट, वापस वही प्रॉब्लम है, आप दोनों के अंदर ट्रस्ट इशू बहुत ज़्यादा है। एक दूसरे के ऊपर विश्वास नहीं करोगे तो फिर आगे कैसे बढ़ोगे? आप दोनों को एक दूसरे के ऊपर विश्वास करना ही पड़ेगा, ठीक है। खुद के ऊपर विश्वास रखो, डिवाइन पावर के ऊपर विश्वास रखो और इस इंसान के ऊपर भी आपको विश्वास रखना पड़ेगा। यहाँ पर है स्वेच्छा, आप ब्रह्मांड है, अहम ब्रह्मास्मि। अपने भीतर के ब्रह्मांड को तलाश कीजिए। सवाल के जवाब चाहिए वो सारे आपके अंदर ही हैं। मेडिटेशन अगर स्टार्ट करते हो तो आपको आपके सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे। स्वेच्छा है यहाँ पर, स्वयं को स्वेच्छा से बाबा को सौंप दीजिए, अपनी अभिलाषित कहानी को नहीं। तो डिवाइन को सरेंडर करने का वक्त आ गया है। यहाँ पर है तारतम्य, मन, शरीर एवं आत्मा को, आत्मा में तारतम्य साधिए। ये सभी तत्व का संतुलन साधने में सहायक होगा। आपको बैलेंस करना होगा। सिचुएशन है, अपने आप को बैलेंस करो, ठीक है। तो यही थी आपकी रीडिंग। अगर आपके साथ रेजोनेट करता है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।